हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ फटाफट से बनने वाला breakfast मैकरोनी और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं मैकरोनी किस तरीके से बनाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कटोरी ले ली है मैकरोनी, इसे अच्छे से पानी में धोकर उबालने के लिए रख देंगे। तो सबसे पहले मैंने भगोने में डाल दी है, इसे अच्छे से धो लूँगी और अब मैंने इसे अच्छे से धोकर चढ़ा दिया है गैस पर। तो इसमें थोड़ा सा उबालते टाइम नमक और थोड़ी सी चिकनाई डाल दीजिए, जिससे क्या होगा कि ये मैकरोनी चिपकेगी नहीं। देखिए मैकरोनी को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, अगर आप ज़्यादा उबाल देंगे तो ये रबड़ की तरह खिंचेगी। तो इसीलिए इसे जब तक ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगे तब तक उबालना है। तो ये पाँच से छः मिनट में उबल कर तैयार हो जाती है। तो मैकरोनी हमारी उबल गई है, ये देखिए ट्रांसपेरेंट हो गई है। तो अब इसे हम निकालेंगे एक छन्नी में। तो यह मैंने छन्नी में निकाल दी है। तो अब मैकरोनी को एक साइड रख देते हैं और तब तक हम अपनी थोड़ी सी सब्जियां काट लेते हैं। तो मैंने शिमला मिर्च काट ली है, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप की है, ये देखिए इस तरीके से। और ये मैंने काट ली है गाजर, गाजर को भी मैंने बहुत ही छोटे छोटे पीस में काटा है, ये देखिए इस तरीके की। ये मैंने थोड़े से स्वीट कॉर्न ले लिए हैं, थोड़ी सी मैंने प्याज ले ली है बारीक बारीक काट के, और थोड़ा सा मैंने टमाटर और हरी मिर्च ले ली है। तो अब मैंने लोहे की कढ़ाई ले ली है, उसमें डाल दूंगी सरसों का तेल। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद डाल देंगे इसमें राई। राई को चटकने के बाद डाल देंगे सबसे पहले इसमें प्याज। आप चाहें तो लहसुन और अदरक का पेस्ट भी थोड़ा सा इसमें डाल सकते हैं। तो ये डाल दिया है मैंने प्याज। अब प्याज को चलाएंगे और प्याज को अच्छे से चलाने के बाद इसमें डाल देंगे सबसे पहले अपना नमक। देखिए प्याज को ज़्यादा भूनना नहीं है, सिर्फ एक से दो मिनट के लिए चलाना है, उसके बाद नमक डाल देना है। उसके बाद डाल देनी है हल्दी। हल्दी मैं यहाँ बहुत थोड़ी सी डाल रही हूँ, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी डाल देंगे हींग। बस अब मसाले यही डालने हैं। उसके बाद इन्हें अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसमें ऐड कर देंगे हम अपनी सब्जियाँ। सबसे पहले मैंने गाजर डाल दी है। अब ये डाल दी है मैंने टमाटर और हरी मिर्च। इसके बाद डाल दूंगी शिमला मिर्च। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक सब्जियों को पकाएंगे। सब्जी को ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ दो से तीन मिनट तक चलाना है। दो से तीन मिनट चलाने के बाद इसमें हम अपनी मैकरोनी ऐड कर देंगे।
तो ये देखिए, सब्ज़ियाँ हमारी ना ही तो ज़्यादा कच्ची हैं अब और ना ही ज़्यादा भुनी हुई हैं। तो इसी तरीके की सब्ज़ियाँ रखनी है, इसके बाद मैक्रोनी ऐड कर देनी है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी सोया सॉस भी डाल सकते हैं, उससे टेस्ट और भी आ जाएगा अच्छा। मैं यहाँ पर सोया सॉस नहीं डाल रही हूँ। ये अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और सबसे लास्ट में डाल देंगे इसमें स्वीट कॉर्न। देखिए, स्वीट कॉर्न सभी के फेवरेट होते हैं, तो स्वीट कॉर्न अगर आप इसमें डालेंगे तो बच्चों को ये मैक्रोनी और भी ज़्यादा पसंद आएगी। वैसे तो बच्चों की फेवरेट होती ही है मैक्रोनी, तो सब्जियाँ इसमें डालकर बच्चों को जब आप खिलाएंगे तो ये बहुत ही हेल्दी हो जाएगी और सब्जियाँ भी इस बहाने से बच्चे खा लेंगे। तो ये तैयार हो गई है हमारी मैकरोनी, गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो तैयार हो गई है मैकरोनी, अब गर्मा गर्म सर्व करने के लिए मैं निकाल रही हूँ प्लेट में। तो ये देखिए, ये हमारा आज का breakfast रेडी हो गया है। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।